नमस्कार मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का आने वाला तीन दिन यणी की छे जनबडी, सात जनबडी और आठ जनबडी का दिन कैसा बितेगा इन तीन दिनों के दौरान आपके जीवन में क्या-क्या पड़िवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेब कमेंट कर दें अनोखा टोटका है जिस टोटके को अगर आप आजमाती हैं तो आपका आने वाला तीन दिन बहुत ज्यादा बिहतर और सांदार होगा तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं मित्रों आने वाले तीन दिनों के दौरान अगर आपके सुवास्त की बात करें तो सुवास्त के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत ज्यादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों अगर आप लंबे समय से ठकान और तनाब महसूस कर रहे थे तो आने वाले तीन दिनों के दौरान आपको ठकान और तनाब से आराम मिलेगा मित्रों आने वाले तीन दिनों के दौरान जिस काम को करने से आपको खुसी मिले जिस काम को करने से आपको मानसिक सांती मिले आप वही काम करें क्यूंकि अगर आप ऐसा करती हैं तो आने वाले तीन दिनों के दौरान आपकी सेहत के मामलों में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन इस अबधी के दौरान अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका समय आपका साथ नहीं देगा दोस्तों आने वाले तीन दिनों के दौरान अगर आप किसी भी व्यक्ती के साथ थे धन संपती का लेन देन करते हैं तो लेन देन करने से पहले शामने बाले बिक्ती के बारे में आपको साड़ी बातें पता करनी होगी क्योंकि इस अबधी में अगर आप जल्दी बाजी में धन शंपती का लेन देन करते हैं तो आपको पैसों के मामलों में पड़ेशानी का शामना बहुत जियादा करना होगा मित्रों आने वाले तीन दिनों के दौरान अगर आपके दामपत्य जीबन की बात करें तो दामपत्य जीबन के दृष्टी कोन से आपका समय आपका शाथ नहीं देगा दोस्तों आने वाले शमय के दौरान संभाबना है कि आपके दामपत्य जीबन में कोई बाहरी बिक्ती दूरी पैदा करने का पड़ियास करेगा लेकिन आप दोनों को इस मामले में शम्हल कर रहना होगा क्योंकि अगर आप अपने दामपत्ती जीवन के मामलों में कोई भी लापडबाही करते हैं तो आपको पड़ेशानी का समना बहुत जियादा करना होगा तो यही था आपके आने वाले तीन दिनों का रासी फल तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले तीन दिनों के दौरान किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बिहतर और सांदर होगा दोस्तों टोटका बहुत ही जयादा सामान है आने वाले तीन दिनों के दौरान आपको असनान ध्यान करने के बाद भगबान स्री गनेश की पूजा करने होगी अपने पूजा पाठ से आपको भगबान स्री गनेश को खुस करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत जयादा बिहतर और सांदर होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद जैसी आराम राधे राधे